नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे इस YouTube channel study point and career में। आज की इस जानकारी भरे वीडियो में हमने आपको 2023 में महत्वपूर्ण तिथियों और दिनों के बारे में बताया है कि वो कौन से दिन में क्या और क्यों मनाया जाता है और कब से मनाया जा रहा है। यदि आप भी किसी गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो वीडियो आपके लिए बहुत ही उपयोगी रहने वाला है, इसलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। चलिए हम वीडियो की ओर आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि पहला दिवस के रूप में क्या मनाया जाता है। तो पहला दिन है 1 अगस्त। 1 अगस्त को राष्ट्रीय पर्वतारोहण दिवस के रूप में मनाया जाता है। हर साल 1 अगस्त को राष्ट्रीय पर्वतारोहण दिवस मनाया जाता है। ऐसा कहा जाता है कि इस दिन की स्थापना लेखक के बेटे बॉबी मैथ्यूज और उनके दोस्त जोस मैडिगन के न्यूयॉर्क राज्य के एडिरोडेक पर्वत की 46 ऊंची चोटियों पर सफलतापूर्वक चढ़ाई के लिए मनाया जाता है। इसके बाद आता है 2 अगस्त। 2 अगस्त को राष्ट्रीय तरबूज दिवस के रूप में मनाया जाता है। 6 अगस्त को हिरोशिमा दिवस के रूप में मनाया जाता है। यह वही दिन है जब जापानी शहर हिरोशिमा पर अमेरिका द्वारा परमाणु बम गिराया गया था। 7 अगस्त की बात करें तो 7 अगस्त को राष्ट्रीय हथकरघा दिवस मनाया जाता है। यह देश में हथकरघा बुनकरों को सम्मानित करने के लिए हर साल 7 अगस्त को मनाया जाता है। इस वर्ष छठा राष्ट्रीय हथकरघा दिवस मनाया जा रहा है। अगला आता है हमारा 8 अगस्त। 8 अगस्त की बात करें तो 8 अगस्त को भारत छोड़ो आंदोलन दिवस मनाया जाता है। 8 अगस्त 1942 को बंबई में अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के अधिवेशन में मोहनदास करमचंद गांधी ने भारत छोड़ो आंदोलन का शुरुआत किया था। इसे अगस्त आंदोलन या अगस्त क्रांति के नाम से भी जाना जाता है। 9 अगस्त की बात करें तो 9 अगस्त 1945 को संयुक्त राज्य अमेरिका ने नागासाकी में जापान पर दूसरा बम गिराया और इस बम को फैटमैन के नाम से भी जाना जाता है। इसे हिरोशिमा पर परमाणु बमबारी के 3 दिन बाद गिराया गया था। 9 अगस्त को ही एक और दिवस मनाया जाता है जिसका नाम है विश्व के स्वदेशी लोगों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस। दुनिया भर के लोगों को स्वदेशी लोगों के अधिकारों की सुरक्षा और संवर्धन पर संयुक्त राष्ट्र के संदेश को फैलाने के लिए प्रोत्साहित करने का काम हर साल 9 अगस्त को विश्व के स्वदेशी लोगों के अंतर्राष्ट्रीय दिवस के रूप में मनाया जाता है। अगला दिवस है हमारा 12 अगस्त। 12 अगस्त को अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में मनाया जाता है। समाज में युवकों के विकास और सुरक्षा पर ध्यान केंद्रित करने के लिए दुनिया भर में 12 अगस्त को अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है। इसके बाद हम बात करते हैं 13 अगस्त की। 13 अगस्त को अंतर्राष्ट्रीय वामपंथी दिवस के रूप में मनाया जाता है। हर साल 13 अगस्त को लेफ्ट हैंडर्स डे मनाया जाता है। यह उन समस्याओं और कठिनाइयों के बारे में जागरूकता बढ़ाता है जिनका सामना बाएं हाथ से काम करने वाले व्यक्तियों को करना पड़ता है। 13 अगस्त के ही दिन विश्व अंगदान दिवस भी मनाया जाता है। अंगदान के महत्व के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए 13 अगस्त को विश्व अंगदान दिवस मनाया जाता है। शायद भारत में कोई ऐसा ही एकाध व्यक्ति होगा जो कि 15 अगस्त के दिन को नहीं जानता होगा। 15 अगस्त को भारत में स्वतंत्रता दिवस या फिर इंडिपेंडेंस डे के रूप में मनाया जाता है।
हर साल 15 अगस्त को भारत स्वतंत्रता दिवस मनाता है। आज ही के दिन भारत को ब्रिटिश से आजादी मिली थी। यह हमें एक नई शुरुआत की याद दिलाता है। 200 से अधिक वर्षों के ब्रिटिश उपनिवेशवाद के बाद हमने एक मुक्त नए युग की शुरुआत की थी। दोस्तों, आप मुझे कमेंट करके बताएंगे कि इंडिया को आजाद हुए कितने साल हो रहे हैं। चलिए हम आगे बढ़ते हैं वीडियो में। आगे दिवस है हमारा 19 अगस्त। 19 अगस्त को विश्व फोटोग्राफी दिवस के रूप में मनाया जाता है। फोटोग्राफी के महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए प्रतिवर्ष 19 अगस्त को विश्व फोटोग्राफी दिवस मनाया जाता है। 19 अगस्त के ही दिन विश्व मानवतावादी दिवस भी मनाया जाता है। मानवीय सेवा में अपनी जान जोखिम में डालने वाले सहायता कर्मियों को श्रद्धांजलि देने के लिए हर साल दुनिया भर में 19 अगस्त को विश्व मानवतावादी दिवस मनाया जाता है। आगे वीडियो में बात करें तो 20 अगस्त जो कि भारतीय अक्षय ऊर्जा दिवस के रूप में मनाया जाता है। भारत में नवीनीकरण ऊर्जा के विकास के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए प्रतिवर्ष 20 अगस्त को भारतीय अक्षय ऊर्जा दिवस के रूप में मनाया जाता है। यह एक अभियान है जो 2004 से मनाया जाता है। यह दिन पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी के जन्मदिन के रूप में मनाया जाता है। अगला है हमारा 26 अगस्त। 26 अगस्त को महिला समानता दिवस के रूप में मनाया जाता है। यह दिन अमेरिकी संविधान में 19वें संशोधन के पारित होने की याद दिलाता है, जिसने महिलाओं को वोट देने का अधिकार दिया। 1971 में अमेरिकी कांग्रेस ने आधिकारिक तौर पर 26 अगस्त को महिला समानता दिवस के रूप में मान्यता दी है। अगला आता है हमारा 29 अगस्त। 29 अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है। फील्ड हॉकी खिलाड़ी ध्यानचंद के जन्मदिन का सम्मान करने के लिए हर साल 29 अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है। यदि 30 अगस्त की बात करें तो उस दिन लघु उद्योग दिवस के रूप में मनाया जाता है। लघु उद्योगों का समर्थन और बढ़ावा देने के लिए हर साल 30 अगस्त को लघु उद्योग दिवस मनाया जाता है। क्या आप जानते हैं कि लघु उद्योग निजी स्वामित्व वाले छोटे निगम या निर्माता होते हैं जिनके पास सीमित संसाधन और जनशक्ति होती है। अगला है हमारा 30 अगस्त जो कि है रक्षाबंधन। रक्षाबंधन भाई बहनों के बीच के प्रेम और उनके बीच की गहराई के बारे में बताता है। रक्षाबंधन श्रावण माह की पूर्णिमा तिथि पूर्णिमा के दिन मनाया जाता है। अतः इस वर्ष यह 30 अगस्त 2023 दिन बुधवार को मनाया जाएगा। अंतिम दिवस है अगस्त में 31 अगस्त जो कि संस्कृत दिवस के रूप में मनाया जाता है। विश्व संस्कृत दिवस जिसे विश्व संस्कृत दिनम के नाम से भी जाना जाता है, प्राचीन भारतीय भाषा संस्कृत पर केंद्रित एक वार्षिक कार्यक्रम है जिसमें भाषा के बारे में व्याख्यान शामिल होते हैं और इसका उद्देश्य इसके पुनरुद्धार और रख रखाव को बढ़ावा देना है। तो दोस्तों, इस प्रकार से हमने अगस्त में आने वाले सारे दिवस के बारे में जाना है। बीच में मैंने आप लोग से ये क्वेश्चन किया था कि भारत को स्वतंत्रता प्राप्त किए हुए कितने साल हो गए, इसका जवाब आप मुझे कमेंट में बताएंगे। ऐसे ही वीडियोस हम आप लोग के लिए और भी लेकर आते रहेंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए मिलते हैं एक और नए वीडियो में। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।